मंदिर के दरवाजे भक्तों के लिए खुले किए जाने के बाद आज नवरात्रि के पहले दिन कोराड़ी माता मंदिर में जगदम्बा माता के स्वयंभू दर्शन के लिए श्रद्धालु मंदिर पहुंचे।
दर्शन हेतु श्रद्धालु बुधवार की रात से ही मंदिर परिसर पहुंचे। श्रद्धालु बड़े पैमाने में जगदम्बा माता के स्वयंभू दर्शन के लिए कोराड़ी मंदिर पहुंचे। विधिवत पूजा अर्चना के बाद मंदिर के द्वार सुबह खुलने के बाद स्वयंभू दर्शन का लाभ श्रद्धालुओं ने लिया। मंदिर परिसर को आकर्षक लाइटिंग से सजाया गया है। श्रद्धालुओं के स्वास्थ्य का और corona का संक्रमण ना हो, इसलिए मंदिर कमेटी ने इसका खास ध्यान रखा है। corona के दो टीके लिए श्रद्धालुओं को दर्शन का लाभ सरलता से मिल रहा है, जबकि टीकों से वंचित श्रद्धालुओं को मंदिर परिसर में प्रवेश वर्जित रखा गया है। मंदिर और मंदिर परिसर का मन लुभावना कायाकल्प देखते ही बनता है। श्रद्धालु का सेल्फी लेने का मोह देखते ही बनता है। पुरानी मान्यता के अनुसार जाखापुर नरेश झोलन के सात पुत्र थे। जनोबा, नानोबा, बानोबा, बेरोबा, खेरोबा, अग्नोबा, दत्तासुर। परंतु एक भी पुत्री न होने के कारण राजा दुखी थे। अंततः राजा ने यज्ञ, होम, हवन, पूजा करके ईश्वर से कन्या प्राप्ति का वर मांगा। तेजोमय और देवी रूप गुण संपन्न शक्ति कन्या के रूप में अवतरित हुई। आदि माया की दिव्य शक्ति की अनुभूति राजा को कई बार हुई। अनेक कठिन प्रसंगों में माँ ने योग्य दिशा दर्शन किया। एक युद्ध प्रसंग में राजा के शत्रु का भी यथा योग्य निर्णय देकर जगदम्बा ने अपनी न्याय प्रियता का दर्शन कराया। अवतार कार्य की समाप्ति पर सूर्यास्त के समय महालक्ष्मी जिस स्थान पर विराजमान हुई, उसे जाखापुर कहते हैं। यह एक शक्तिपीठ माना जाता है। माँ जगदम्बा की मूर्ति स्वयंभू है। मंदिर के हेमाड़पंथी स्थापत्य कला से उसकी प्राचीनता का एहसास होता है। भारतीय जीवन के चार आधार स्तंभ धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, इन सभी में माँ जगदम्बा के दर्शन से यशा प्राप्ति होती है, ऐसी भक्तों की श्रद्धा है। INBCN के लिए कोराड़ी मंदिर से अरुण महाजन की रिपोर्ट।